नवजकार आदाब आप सभी का स्वागत है C.I.B. इंडे नूस पर आए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला बिजनौर के किरतपूर छेत्र में आज अचानक से हुई तेज बारिश और आकाशे बिजली गिरने से एक साथ साल के मासूम बच्चे की मौत हो गई है इस मौत के बाद परजनों का रो रोकर बुरा हाल है अकाशे बिजली गिरने के कारण घर की दिवार में दरार भी पड़ गई साथ ही घर में लगा इंवर्टर भी कई टुकडों में बिखर गया है कीरतपुर के मुहला अंसरियान में आज शाम आकाशे बिजली के साथ हुई तेज बारिश से एक साथ वर्षी अमार नाम के बच्चे की मौत हो गई पता चला है कि बच्चा अकाशे बिजली के दौरान अपने छट पर खेल रहा था तबी अच्छानक से जोड़दार बिजली कड़कने की आवाज आई और घर में रखा इंवर्टर भी कई हिस्सों में तूट कर बिखर गया साथी घर की दिवार में भी दरार आ गई जब बच्चा च्छत के उपर से नीचे नहीं आया तो घरवालों ने उपर जा कर देखा तो बच्चा बेहोशी की हालत में मिला जब परजन उसे डॉक्टर के हां लेकर पहुचे तो डॉक्टर ने बताया कि बच्चे की मौत हो चुकी है इस घटना के बाद मिल तक बच्चे के घरवालों का रो रो कर बुरा हाल है उधर इसकी सूच ना जिला प्रशाशन के आला अधिकारियों को दे दी गई है लेकिन अभी तक कोई भी आला अधिकारी मौके पढ़ नहीं पहुचा है जीने पर बच्चे चड़ राता है उसी बक्ती बहुत बड़ा धमाका हुआ हुआ हम तो नीचे कमरे में बैठे बैठे हिल गया है नुकसान तो फिलाल यह थोड़ी शहत फटी है यह यह जो आपने हाथ में ले रखा कपड़ा यह बच्चे के बच्चे के बच्चे के बनियान और उसके सारे कपड़े पढ़ गया जी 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 और क्या नुकसान वागर में नीचे था वह इन्माटर भी फढ़ गया बैठे जिसमें धमागा हुआ तो उसमें क्या मंजर था क्या महापत है जो भी जहां था वहीं वो हिल गया इसमें बड़ा धमागा था कपड़ने क्या हो गया सियाई विंडियनूस के सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबातर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें